राजस्थान में पहले चरण का मतदान 19 अप्रैल को हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह समेत कई केंद्रीय नेता प्रचार के लिए राजस्थान के कई चक्कर काट चुके हैं। प्रदेश के cm bhajanlal sharma और दोनों उप मुख्यमंत्री भी सभी सीटों पर प्रचार के लिए पूरा जोर लगाते हुए नजर आए। नमस्कार, मैं हूं शेख जूही, आप देख रहे हैं the nagari news. लेकिन प्रचार के शोर से राजस्थान का एक प्रमुख चेहरा गायब रहा। वो चेहरा कोई और नहीं, प्रदेश की राजनीति की 25 सालों तक नुमाइंदगी करने वाली vasundraraje का है। पिछले साल प्रदेश में हुए विधानसभा चुनाव में राजस्थान की पूर्व मुख्यमंत्री vasundraraje ने जैसी सक्रियता दिखाई थी, वैसी loksabha चुनाव प्रचार में नहीं देखने को मिली। राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज है कि आखिर vasundraraje कहाँ है, इसके पीछे कई कारण बताए जाते हैं। इसे vasundraraje की नाराजगी भी बताया जाता है। दरअसल राजस्थान के पूर्व cm vasundraraje का नाम प्रदेश के स्टार प्रचारकों में शामिल है, लेकिन JHALAWAD सिटी को छोड़कर प्रदेश में कहीं भी प्रचार करते नजर नहीं आए। इस सीट से राज्य के पुत्र dushyantsingh चुनावी मैदान में हैं। प्रधानमंत्री modi अब तक प्रदेश में कई चुनावी सभा और रोड शो कर चुके हैं, लेकिन राज्य pm के किसी भी चुनावी कार्यक्रम में नजर नहीं आए। अब राजनीतिक गलियारों में जो सवाल गूंज रहा है वो है कि आखिर राज्य प्रचार से क्यों दूर है? क्या वे केवल अपने बेटे की सीट तक सिमट कर रह गईं? राजस्थान में जब 2023 में विधानसभा चुनाव हो रहे थे, तब शुरुआती दौर में राज्य और केंद्रीय नेतृत्व के बीच कुछ ठीक नहीं था, लेकिन बाद में राज्य की नाराजगी को दूर करने के लिए उनकी सलाह को तवज्जो दी गई। इसके बाद राज्य ने विधानसभा चुनाव में जमकर प्रचार किया। वे pm modi के साथ कई बार मंच पर नजर आई थी। प्रदेश में भाजपा को बहुमत मिलने के बाद पहली बार के विधायक भजनलाल शर्मा को प्रदेश का cm बना दिया गया। इसके बाद से ही राज्य पार्टी से दूर-दूर नजर आती है। हालांकि खुलकर उन्होंने कभी इस मुद्दे पर अपनी नाराजगी जाहिर नहीं की। वे प्रदेश भाजपा के कई कार्यक्रमों और बैठक से गैरहाजिर रहीं। loksabha टिकट वितरण के समय वो फिर कुछ दिनों एक्टिव हुई, लेकिन टिकट बंटवारे के बाद फिर खामोश हो गई। पूर्व cm राज्य के पास फिलहाल सरकार में कोई पद नहीं है, वह एक सामान्य विधायक है। स्टार प्रचारक होने के बावजूद राज्य JHALAWAD से बाहर प्रचार करती नजर नहीं आई। प्रदेश भाजपा के स्थानीय नेताओं का कहना है कि सियासी गलियारों में ये सवाल गूंज रहा है कि राज्य के प्रचार से दूर रहने पर पार्टी को फायदा होगा या नुकसान, लेकिन यह अभी कहना मुश्किल है क्योंकि चुनाव परिणाम अभी नहीं आए हैं, तो राज्य के होने और ना होने से नुकसान होगा या फायदा, ये कहा नहीं जा सकता। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए nagari news। शुक्रिया।